Chinti aur kabootar। एक समय की बात है, एक चींटी को बहुत ज़ोर की प्यास लगी। वो चलते-चलते एक नदी किनारे पहुँची। वह जैसे ही पानी पीने के लिए नदी की तरफ़ झुकी तो फिसलकर नदी में गिर गई। चींटी नदी में बहने लगी। उसी नदी के किनारे एक पेड़ था जिस पर एक कबूतर बैठा हुआ था। उसने चींटी को पानी में डूबते हुए देखा तो उसे दया आ गई। उसने झट से एक पत्ता तोड़ा और पानी में गिरा दिया। चींटी झट से पत्ते पर चढ़ गई और तैरते हुए नदी के किनारे पहुँच गई। चींटी बहुत खुश हुई और कबूतर को धन्यवाद किया और चींटी अपने घर की तरफ़ चल दी। कुछ दिनों बाद जंगल में एक शिकारी आया। उसने कबूतर को पेड़ पर बैठा हुआ देखकर निशाना लगाया। चींटी ने शिकारी को कबूतर पर निशाना लगाते हुए देख लिया। चींटी झट से शिकारी के पास पहुँची और शिकारी के पैरों में ज़ोर से काटा। शिकारी चिल्लाने लगा और उसका निशाना चूक गया। आवाज़ सुनते ही कबूतर आसमान की तरफ़ उड़ गया। कबूतर ने उड़ते उड़ते चींटी को धन्यवाद किया। शिक्षा, विपत्ति के समय जो हमारे काम आता है, वही हमारा सच्चा मित्र होता है।